Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं बायोग्राफी APJ Abdul Kalam की। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दो यार। और, और हमारे वीडियो को आप लाइक नहीं करते हो, प्लीज़ इसे लाइक कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब डॉक्टर अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था। इनके पिता का नाम जैनुलाब्दीन तथा माता का नाम आशियम्मा था। वह एक मध्यम वर्गीय परिवार से थे। अब्दुल कलाम ने ईमानदारी, अनुशासन तथा देश प्रेम अपने पिता से सीखा था। उन्होंने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पास के ही स्कूल से पूरी की। उन्होंने अपनी उच्च शिक्षा सन 1950 में तिरुचिरापल्ली के सेंट जोसेफ कॉलेज से पूरी की। उसके बाद उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग की पढ़ाई की। पढ़ाई पूरी होने के बाद उन्होंने सन उन्नीस सौ अट्ठावन में D T D and P में तकनीकी केंद्र में वरिष्ठ वैज्ञानिक सहायक बने। उन्होंने कुछ साल अंतरिक्ष अनुसंधान समिति में भी काम किया। APJ Abdul Kalam का पूरा नाम अबुल पाकिर जैनुल अबदीन अब्दुल कलाम मसौदी था। वे मिसाइल मैन तथा जनता के राष्ट्रपति के नाम से भी जाने जाते थे। इन्हें पद्म भूषण तथा भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया। ये भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति सन 2002 ईस्वी में नियुक्त हुए। ये 2002 से 2007 तक राष्ट्रपति के पद पर कार्यरत रहे और देश के विकास में अपना योगदान दिया। 27 जुलाई 2015 को दिल का दौरा पड़ने के कारण इनका देहांत हो गया। इनका अंतिम संस्कार पूरे सैन्य सम्मान के साथ किया गया। डॉक्टर अब्दुल कलाम एक महान वैज्ञानिक थे। ऐसा कहा जाता है कि वे कुरान और भागवत गीता दोनों का अध्ययन किया करते थे। वह भारतीय अंतरिक्ष विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संस्थान के कुलपति भी थे। उन्होंने इसरो के कई अंतरिक्ष प्रोग्राम को सफलतापूर्वक पूरा किया था। तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा गाइस। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर कोई कमेंट या सुझाव हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।